नमस्कार शिक्षार्थियों, आज हम पारिवारिक संसाधन प्रबंधन एवं उद्यमिता विकास विषय के अंतर्गत व्याख्यान की श्रृंखला में आज हम उद्यम स्थापना और उद्यम का प्रबंधन के बारे में बातचीत करेंगे। विद्यार्थियों, आज के अध्याय में हम बात करेंगे कि कोई भी उद्यम की स्थापना कैसे होती है, उसे शुरू करने के लिए किन किन बातों का ज्ञान आवश्यक है तथा इस उद्यम का सही प्रबंधन कैसे करें। आप सभी सोच रहे होंगे कि यदि आपके पास व्यवसाय के लिए पर्याप्त पूंजी है तो आप कोई भी काम आसानी से शुरू कर सकते हैं। लेकिन वास्तव में यह कोई आसान काम नहीं है। व्यवसाय कितना भी छोटा क्यों ना हो, उसके लिए व्यवसाय से संबंधित आपको सारी जानकारी होनी चाहिए। इसके साथ ही साथ सही कदम और सही निर्णय उठाने की आवश्यकता है। आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि आपके व्यवसाय की प्रकृति क्या है, व्यवसाय किस स्थान में होगा, आवश्यक पूंजी कहाँ से पर्याप्त होगी और सारी बातें आपके संज्ञान में होनी चाहिए। इस कारण से केंद्र व राज्य स्तर में कई संस्थाएँ हैं जो उद्यम इकाई को स्थापित करने के लिए उत्सुक युवाओं को प्रशिक्षण प्रदान कर रही हैं। एक उद्यम को शुरू करने के लिए आप लोगों को यानी उद्यमी को सामग्री का, मशीनरी का, बाजार का और उत्पादों का पूरा ज्ञान होना चाहिए। इसके अलावा उद्यम स्थापित करने से पहले सरकारी विभागों से अनुमोदन और मंजूरी जैसी कई और औपचारिकताएँ पूरी की जानी चाहिए। अलग अलग व्यवसाय शुरू करने के लिए प्रक्रिया भी समान नहीं है, फिर भी कुछ निश्चित कदम हैं जो आपको किसी भी व्यवसाय को शुरू करने के लिए लेने होंगे। आप कैसे व्यवसाय शुरू करेंगे, हर किसी की जानकारी होना व उस उद्यम में आपकी रुचि होना आवश्यक है। विद्यार्थियों, इस इकाई में हम आज जानेंगे कि अगर आप कोई छोटा खुद का व्यवसाय शुरू करते हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना होगा तथा उस उद्यम को सही से संचालित करने के लिए क्या प्रबंधन करना। उद्यम शुरू करने के विभिन्न चरण हैं। सबसे पहले चरण की हम बात करें तो यह है नए नए अवसरों की तलाशना। एक सफल व्यवसाय इकाई की स्थापना इस बात से शुरू होती है कि हमने कौन सा अच्छा विचार चुना है। यह विचार कुछ नया और कुछ मौजूदा उत्पाद तैयार करने के लिए हो सकता है या एक नया या, या नया उत्पाद खरीदने और बेचने से संबंधित हो सकता है या ग्राहकों को कुछ मौजूदा या नई सेवा प्रदान करने के बारे में हो सकता है। लेकिन सवाल यह उठता है कि आप किस प्रकार का उत्पाद शुरू करना चाहते हैं और यह निर्णय कैसे लेंगे और आपको किस प्रकार की व्यावसायिक गतिविधि करनी चाहिए। किसी विशेष उत्पाद का चयन करते समय आपको उपभोक्ताओं के दृष्टिकोण से बाजार और उत्पाद का विश्लेषण करना चाहिए कि जो भी उत्पाद हम बनाने जा रहे हैं वो हमारे उपभोक्ता को पसंद आएगा या नहीं। इसके लिए हमें विभिन्न बाजार अनुसंधान तकनीकों का उपयोग करके उपभोक्ताओं की पसंद और ज़रूरतों का आंकड़ा एकत्र करना चाहिए।
दूसरा चरण यह है कि एक सही योजना का निर्माण करना। एक बार जब आप एक विशिष्ट उत्पाद का चयन कर लेते हैं और एक व्यवसायिक इकाई स्थापित करने का निर्णय लेते हैं तो आपको एक कार्य योजना तैयार करनी होती है। उसको उस संबंध में निर्णय लेना होगा जब तक कि वह काम करना शुरू ना कर दें। यह व्यवसाय शुरू करने के शुरुआती चरणों में देरी से बचने से मददगार होगा। कार्य योजना को शुरू करने से पहले निम्नलिखित पहलुओं को ध्यान में रखना चाहिए जो कि निम्नवत हैं। व्यवसाय की प्रकृति क्या है, यह किस प्रकार का संगठन है, मतलब कि एक छोटे व्यवसाय को एक एकल स्वामित्व या साझेदारी फर्म के रूप में किया जा सकता है। आपको दोनों रूपों में फायदे और नुकसान का विचार करना होगा और निर्णय लेना होगा। अगर आप अपना व्यवसाय एकमात्र मालिक बनकर शुरू करना चाहते हैं तो आपके पास व्यवसाय के प्रबंधन का पूर्ण अधिकार होगा और संपूर्ण लाभ प्राप्त करने का अधिकार भी आपका होगा, लेकिन फिर आपको नुकसान का पूरा जोखिम भी खुद उठाना पड़ेगा। वित्त योजना, पर्याप्त मात्रा में पूंजी के बिना व्यवसाय शुरू और चलाया नहीं जा सकता। जमीन, भवन, मशीन और उपकरण जैसी अचल संपत्तियाँ खरीदने के लिए पूंजी की आवश्यकता होती है। पूंजी इसलिए भी आवश्यक है हम अपने व्यवसाय के लिए कच्चा माल खरीद सकें और होने वाले काम के प्रतिदिन के खर्च जैसे वेतन और मजदूरी, बिजली शुल्क, टेलीफोन बिल, गाड़ी इत्यादि का खर्च उठा पाएँ। व्यवसाय की स्थापना, आपको अपना व्यवसाय कहाँ शुरू करना है यह भी पहले से तय होना चाहिए। इसमें मुख्य रूप से स्थानीयता की पसंद और जगह के चयन के बारे में निर्णय शामिल है। आप जो भी निर्णय लेते हैं उसमें इस बात का ख्याल रहे कि कच्चे माल की आपूर्ति कहाँ से होगी, श्रम या लोगों की उपलब्धता, परिवहन तथा बैंकिंग सुविधाएँ कैसे प्राप्त होंगी। जगह का चयन इस बात पर निर्भर करता है कि भूमि की कीमत क्या होगी और विकास की लागत क्या होगी। भौतिक सुविधाएँ, हमें इस बात का निर्णय भी लेना होगा कि संयंत्र या मशीनरी और उपकरण हम क्या उपयोग में ले रहे हैं तथा दूसरी सुविधाएँ जैसे भवन, बिजली की आपूर्ति, पानी की व्यवस्था, परिवहन आदि की हम कहाँ से व्यवस्था करेंगे। इस संबंध में हम जो भी फैसला लेंगे वह उस बात पर निर्भर होगा कि हमारा उद्योग कितना बड़ा और छोटा है, उत्पादन की तकनीकी क्या होगी, धन की उपलब्धता कैसे होगी। किए जाने वाले उद्योगों का खाका, आवश्यक मशीनरी और उपकरणों का चयन करने के बाद उनकी स्थापना के बारे में उचित तरीके से निर्णय लेना आवश्यक है। इसे प्लान लेआउट कहते हैं। एक कुशल लेआउट परिचालन को अच्छा और किफ़ायती बनाता है। अब हम बात करते हैं श्रम शक्ति और कच्चे माल की उपलब्धता। आपके उद्यम में कितने लोगों की आवश्यकता होगी, ये सारी बातें आपको पहले से पता होनी चाहिए तथा एक सूची बना लेनी चाहिए और पहले से ही उनकी भर्ती की प्रक्रिया, चयन और प्रशिक्षण की प्रक्रिया कैसे होगी, यह भी विधिवत योजना बनाई जानी चाहिए। कच्चे माल की बात करें तो यह सामान बनाने की महत्वपूर्ण इकाई है। उत्पादन की निरंतरता बनाए रखने के लिए कच्चा माल पर्याप्त मात्रा में और आसपास के क्षेत्रों में उपलब्ध होना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि उत्पादन प्रक्रिया और संचालन। पूरी उत्पादन प्रक्रिया की कल्पना पहले से ही की जानी चाहिए और इसके संचालन में शामिल विभिन्न गतिविधियों को पहले से ही अच्छी तरह से योजनाबद्ध बनाना चाहिए। अब हम तीसरे चरण की बात करते हैं, वह है व्यापार संगठन में एक उन्नत तरीके का विकल्प। स्वामित्व और प्रबंधन के आधार पर व्यवसाय संगठन के एक उपयुक्त रूप का चयन उद्यमी के महत्वपूर्ण कार्यों में से एक है। एक बार जब संगठन एक रूप चुना जाता है तो इसे दूसरे में बदलना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि हमें पहले वाले संगठन को समेटना होता है और जिसके बाद हमें हमें पता चलता है कि हमारा समय, प्रयास और पैसा लगता हुआ दिखाई देता है। इस कारण से संगठन के रूप को सावधानी पूर्वक विचार के बाद चुनना चाहिए। उद्यम की स्थापना के लिए चौथे चरण की जब हम बात करते हैं, वह है अपने व्यवसाय का सही स्थान चुनें। एक बार व्यवसाय का स्वरूप और उपयुक्त रूप तय हो जाने के बाद व्यवसाय के स्थान के बारे में निर्णय लेना चाहिए। ऐसा करते समय विशेष सावधानी बरतनी चाहिए क्योंकि व्यवसाय का स्थान आसानी से नहीं बदला जा सकता। स्थान निर्धारित करने वाले कारक निम्न हैं। आप जो भी कच्चा माल उपयोग में ला रहे हैं, वह माल आसपास या आसानी से उपलब्ध होना चाहिए। रेल या सड़क परिवहन की सुविधा का होना भी एक महत्वपूर्ण कारक है, जिस पर विशेष ध्यान देना चाहिए। यह कच्चे माल को कारखाने में लाने और तैयार माल को बाजार ले जाने तक सुविधाजनक होता है। बैंकिंग, डाक और अन्य संचार सुविधाओं की उपलब्धता नितांत आवश्यक है। बिजली और पानी की पर्याप्त आपूर्ति भी एक कारखाने को सही ढंग से चलाने के लिए आवश्यक है। अब हम तीसरे चरण की बात करते हैं, जो कि है संसाधनों को चिन्हित करना और उनका विश्लेषण। एक बार जब आप एक व्यवसायिक इकाई स्थापित करने का निर्णय ले लेते हैं और व्यवसाय की रेखा, संगठन का रूप, स्थापना और व्यवसाय का स्थान चुन लेते हैं तो आपको इसे स्थापित करने के लिए आवश्यक संसाधनों की आवश्यकता होती है और उसे पहचान कर और व्यवस्था करनी चाहिए। किसी भी व्यवसाय के लिए आवश्यक मुख्य संसाधन है काम के लिए आदमी, धन सामग्री और भौतिक सुविधाएँ जैसे संयंत्र और मशीनरी, भूमि और भवन। अब हम कच्चे माल की आपूर्ति की बात करते हैं। उत्पादों की प्रक्रिया में और उत्पादों की प्रकृति के आधार पर विभिन्न प्रकार के कच्चे माल की आवश्यकता हो सकती है। उदाहरण के लिए फर्नीचर बनाने के लिए लकड़ी की आवश्यकता होती है, तैयार कपड़ों के लिए कच्चा कपड़ा, धागों की आवश्यकता होती है। इसी तरह से हर तैयार माल के लिए हमें कच्चे माल की आवश्यकता होती है। उत्पादन की निरंतरता बनाए रखने के लिए कच्चे माल को नियमित अंतराल पर पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होना चाहिए।
अब हम भौतिक सुविधाओं की बात करते हैं। किसी भी संगठन की सफलता भौतिक सुविधाओं की उपलब्धता और भवन, संयंत्र और मशीनरी, उपकरण और उपकरणों आदि की उपलब्धता पर निर्भर करती है। व्यवसाय की प्रकृति, व्यवसाय का आकार के आधार पर भौतिक सुविधाओं की प्रकृति, आकार और मात्रा का निर्णय किया जाता है। अब हम आखिरी चरण की बात करते हैं, वह है कि कानूनी प्रक्रियाएँ। व्यवसाय इकाई स्थापित करने के लिए कई कानूनी और अन्य औपचारिकताओं को पूरा किया जाना चाहिए। यदि विनिर्माण गतिविधियों को शुरू किया जाता है तो लाइसेंस उद्योग मंत्रालय से प्राप्त किया जाता है। हालाँकि 50 यूनिट से कम बिजली या बिना बिजली के 100 से कम कर्मचारियों को रोज़गार देने वाली औद्योगिक इकाई को छूट दी जाती है। राज्य में लघु उद्योग को रजिस्ट्रार के साथ पंजीकरण करके इस इकाई को स्थापित की जानी चाहिए, ये जो कि अनिवार्य। उद्यम प्रबंधन। अभी तक हमने जाना उद्यम स्थापना के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक बार आपका उद्यम स्थापित हो जाए तो उसका सही प्रबंधन होना भी आवश्यक है, ताकि आपका उद्यम सुचारू रूप से चल सके, कोई कठिनाई ना आए तथा आपको कम लागत पे अधिक लाभ हो। आइए अब हम प्रबंधन कैसे हो इस पर चर्चा करते हैं। प्रबंधन एक सार्वभौमिक घटना है। यह एक बहुत ही लोकप्रिय और व्यापक रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है। सभी संगठन जैसे व्यवसाय, राजनीतिक, सांस्कृतिक और सामाजिक प्रबंधन में शामिल हैं, क्योंकि यह प्रबंधन है जो कि एक निश्चित उद्देश्य की दिशा में विभिन्न प्रयासों को मदद और निर्देश देता है। कोटच के अनुसार प्रबंधन औपचारिक रूप से संगठित समूह में लोगों के माध्यम से और उनके साथ काम करने की एक कला है। इसलिए हम यह कह सकते हैं कि अच्छे प्रबंधन में प्रभावी और कुशल दोनों शामिल हैं। प्रभावी होने का मतलब है उचित कार्य करना, कुशल होने का मतलब है कि कार्य को सही तरीके से करना। प्रबंधन के कुछ उद्देश्य हैं जो कि निम्नवत हैं। पहला है न्यूनतम प्रयासों के साथ अधिकतम परिणाम प्राप्त करना। प्रबंधन का मुख्य उद्देश्य न्यूनतम प्रयासों और संसाधनों के साथ अधिकतम उत्पाद करना है। प्रबंधन विभिन्न संसाधनों का एक ऐसा संयोजन है जिसके परिणाम स्वरूप विभिन्न लागतों की कमी आती है। उत्पादन के कारकों की क्षमता में वृद्धि, उत्पादन के विभिन्न कारकों के उचित उपयोग के माध्यम से उनकी दक्षता को काफ़ी हद तक बढ़ाया जा सकता है, जो खराब होने, अपव्यय और सभी प्रकार के टूटने को कम करने करके प्राप्त किया जा सकता है। इसके बदले में बचत होती है समय, प्रयास और पैसा जो उद्यम की वृद्धि और समृद्धि के लिए आवश्यक है। नियोक्ता और कर्मचारियों के लिए अधिकतम समृद्धि। प्रबंधन से उद्यम के सुचारू और समन्वित कामकाज को सुनिश्चित करना। यह बदले में कर्मचारी को अच्छी कार्य स्थिति, उपयुक्त वेतन प्रणाली, एक प्रोत्साहन योजना और नियोक्ता को अधिक लाभ प्रदान करने में मदद करता है। चौथा है मानदेय बेहतरी और सामाजिक न्याय। प्रबंधन उत्थान के साथ साथ समाज की बेहतरी के लिए एक उपकरण के रूप में कार्य करता है। बड़ी ही उत्पादकता और रोज़गार के माध्यम से प्रबंधन समाज के लिए बेहतर जीवन स्तर सुनिश्चित करता है। यह अपनी समान नीतियों के माध्यम से न्याय प्रदान करता है। उद्यम प्रबंधन का महत्व। जब हम बात करते हैं महत्व की, यह समूह लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करता है। यह उत्पादन के कारकों को व्यवस्थित करता है, संयोजन करता है और संसाधनों को एकीकृत करता है तथा यह पूर्व निर्धारित लक्ष्यों की उपलब्धि के लिए समूह के प्रयासों को निर्देशित करता है। संसाधनों का उच्चतम उपयोग। प्रबंधन सभी भौतिक और मानव संसाधनों का उत्पादक रूप से प्रयोग करता है। इससे प्रबंधन में प्रभावकारिता आती है। प्रबंधन पेशेवर लोगों को उपयोग करता है और इन सेवाओं से अनेक कौशल, ज्ञान और उचित उपयोग का करता है और अपव्यय से बचा जाता है। सही प्रबंधन लागत को कम करता है। यह उचित नियोजन द्वारा न्यूनतम इनपुट के उपयोग से अधिकतम आउटपुट प्राप्त करके अच्छे परिणाम प्राप्त करता है। संतुलन स्थापित करता है। यह संगठन को बदलते परिवेश में जीवित रहने में सक्षम बनाता है। संतुलन बनाए रखने से बाहरी वातावरण बनाए रखने में मदद करती है। संतुलन संगठन के विकास और अस्तित्व के लिए जिम्मेदार है। प्रबंधन समाज की समृद्धि के लिए आवश्यक है। इसका अर्थ है कि कुशल प्रबंधन बेहतर आर्थिक उत्पाद की ओर जाता है, जो लोगों के कल्याण को बढ़ाने में मदद करता है। अच्छा प्रबंधन कठिन संसाधन को अपव्यय से बचकर एक कठिन कार्य को आसान बना देता है। यह जीवन स्तर में सुधार लाता है, यह लाभ को बढ़ाता है, जो व्यापार के लिए फ़ायदेमंद है। अब हम प्रबंधन की विशेषताओं की बात करते हैं, जो कि निम्नवत है। यह ज्ञान और आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ना है, प्रभावी ढंग से प्रतिनिधि और प्रतिविधि करना है, सही कर्मचारियों का चयन करें तथा उनका ध्यान रखें, अपने कर्मचारियों को उत्साहित और प्रशिक्षित करें, अपने ग्राहकों की ज़रूरतों को पूरा करें, अपनी कंपनी का प्रभावी मार्केट देखें। विद्यार्थियों, आज की इकाई में हमने यह बात करी कि हम कैसे किसी उद्यम को स्थापित करें और उसका प्रबंधन कैसे करें। हम नौकरी ना करके खुद का व्यवसाय खोलें, पर उस व्यवसाय को खोलने से पहले आपको उसकी पूरी जानकारी होना आवश्यक है। उद्यम छोटा हो या बड़ा, उसकी अच्छी तरह से छानबीन करनी चाहिए कि कहाँ से हमें प्रशिक्षण मिलेगा, कहाँ से ऋण प्राप्त होगा, मशीनरी कहाँ से प्राप्त करेंगे, कच्चा माल कहाँ से प्राप्त करेंगे। इन सबसे के बाद आवश्यक है कि उसका प्रबंधन कैसे करें ताकि हमें अधिक लाभ हो और हमारे लिए जो काम कर रहे हैं वे खुश रहें। अंत में यही कहेंगे कि आप उद्यम खोलने से पहले सारे पहलुओं को अच्छी तरह से जांच लें और उनका निरीक्षण करें।